नमस्कार दोस्तों, welcome to swingtrade. इस वीडियो में हम बात करेंगे vinati organics कंपनी के बारे में, जो कि स्पेशलिटी केमिकल की कंपनी है। तो इस कंपनी में अभी 200 डे का मूविंग एवरेज बिल्कुल ब्रेक हो चुका है। तो अभी ये कौन सा लेवल पे, अभी आगे के लिए कौन सा लेवल के ऊपर हमें बिल्कुल बाइंग करना चाहिए, अगर बाइंग करना चाहिए तो क्या टारगेट होना चाहिए, इस वीडियो में के बारे में बात करेंगे। और ये स्टॉक को हमें swingtrade के लिए लेना है या तो फिर लॉन्ग टर्म के लिए लेना है, इस वीडियो में कम्प्लीटली जानकारी लेंगे फ्रेंड्स। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबको जरूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर पहली बार आपने इस चैनल पे विजिट किए हैं, चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करके रख लीजिए ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं video without wasting time. Friends, अगर देखेंगे तो उससे पहले ये एक वीडियो पोस्ट किया हुआ है, ये वीडियो जाके जरूर देख लीजिए। ये फंडामेंटल 10 स्टॉक है, अगर आपके पोर्टफोलियो में है तो आपको बिल्कुल यहाँ पे इस स्टॉक को होल्ड करना चाहिए, तो फिर बाइंग भी करके चल सकते हैं। और काफ़ी सारे स्टॉक है जो कि एनालिसिस किया हुआ है। अभी मार्केट में जैसे करेक्शन चल रहा है, आपके मन में अगर सवाल आ रहा है कि नहीं सेल करके निकल जाऊंगा, ऐसा बिल्कुल मत कीजिए। मार्केट में कुछ दिन तक कंसोलिडेशन रह सकता है, लेकिन स्टॉक का जो प्राइस है, जैसे टारगेट मैंने बताया हूँ, वो टारगेट तक जरूर एक बार देखने को मिलेगा, ठीक है। अगर आपके पास में कोई भी स्टॉक है तो उसका Technical Analysis जरूर जाके आप देख सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर हम यहाँ पे बात करेंगे यहाँ पे vinati organics के बारे में, आज के दिन में भारी गिरावट देखने को मिला था, जो कि आज के लो यहाँ पे 1870 तक आया था। उसके बाद में यहाँ पे जो क्लोजिंग हुआ है 1900 के पास में स्टॉक क्लोजिंग हुआ है। और अभी तक का अगर हम देखेंगे क्लोजिंग टाइम तक यहाँ पे 2.1% का गिरावट देखने को मिला है। अगर आज के दिन में हम देखेंगे कितना परसेंटेज का डिलीवरी उठाया गया है, यहाँ पे 61,814 क्वांटिटी यहाँ पे ट्रेडिंग हुआ है। उसी के साथ में 40,000 क्वांटिटी यहाँ पे डिलीवरी उठाया गया, जो कि 65% का डिलीवरी है। और स्टॉक का अगर 52 वीक लो की बात करेंगे तो यहाँ पे 1542 अभी स्टॉक का 52 वीक लो था। और 52 वीक हाई की अगर बात करेंगे तो यहाँ पे 2290 देखने को मिला था, जो कि 25 अप्रैल को। तो यहाँ पे कंपनी का अगर रिजल्ट के बारे में बात करेंगे, कंपनी का रिजल्ट अभी 14 को आने वाला है फ्रेंड्स। रिजल्ट के साथ में डिविडेंड अनाउंसमेंट भी हो सकता है। अगर आज के दिन में हम निफ्टी के बारे में बात करेंगे, निफ्टी में आज के दिन में अनसर्टनिटी के बीच में चल रहा था, जो कि कभी तेजी भी आ रहा था। उसके साथ में जब क्लोजिंग हुआ, क्लोजिंग के टाइम पे तो यहाँ पे 0.38% गिरावट के साथ में निफ्टी क्लोजिंग हुआ है। अगर फ्रेंड्स कंपनी के बारे में बात करेंगे, vinati organics एक बहुत बढ़िया ज़बरदस्त कंपनी है, Multibagger देने वाला कंपनी है। और कंपनी का अगर हम बात करेंगे यहाँ पे कंपनी क्या मैन्युफैक्चरिंग करती है, तो यहाँ पे manufacturing of speciality organics and intermediate and monomers, ये सब कंपनी स्पेशलिटी केमिकल्स की कंपनी है। तो उसी के साथ में अगर हम देखेंगे कंपनी का मार्केट कैप के बारे में, तो यहाँ पे अराउंड 20,000 करोड़ का मार्केट कैप है, जो कि 19,690 करोड़ का यहाँ पे कंपनी का मार्केट कैप है। उसी के साथ में अगर स्टॉक का पी के बारे में बात करेंगे, 62 का अभी पी चल रहा है। उसी के साथ में आरओसी के बारे में अगर बात करेंगे 24 परसेंटेज का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है। उसी के साथ में कंपनी एक डेट फ्री कंपनी है। ये सबसे बेहतरीन चीज़ है कि कंपनी के पास में एक रुपए का कर्जा भी नहीं है, तो लोन कंपनी के ऊपर बिल्कुल भी नहीं है, ये सबसे बढ़िया है। उसी के साथ में अगर हम बात करेंगे स्टॉक का प्रमोटर होल्डिंग, ये स्ट्रॉन्ग हैंड्स में होल्डिंग है, जो कि 74.1 परसेंटेज प्रमोटर के पास में होल्डिंग है। ये बेहतरीन चीज़ है, जो कि आज पर सभी की गाइडलाइंस के हिसाब से प्रमोटर के पास में मैक्सिमम 75 परसेंटेज का हिस्सेदारी रह सकता है, उससे ज़्यादा प्रमोटर होल्ड नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पे आज पर सभी की गाइडलाइंस के हिसाब से जितना है तो वहाँ तक उन्होंने अपना पोर्टफोलियो में रखा हुआ है, जो कि 74 परसेंट तक का अपना पोर्टफोलियो में मतलब उन्होंने स्टेक होल्ड किया है। तो ये बहुत बड़ा पॉजिटिव साइन है, क्योंकि उन्हीं को ही बेनिफिट मिलेगा। कंपनी जैसे आगे ग्रो होते जाएगा तो प्रमोटर को ही ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि उन्हीं का ही कंपनी है, उन्हीं के पास में ज़्यादा हिस्सेदारी है। तो यहाँ पे प्रमोटर प्लेज भी जीरो है। अगर कंपनी का अगर हम बात करेंगे यहाँ पे क्वार्टरली रिजल्ट के बारे में, कंपनी ने हर एक क्वार्टर में सेल्स एक बढ़िया सा सेल्स दिखा है, जो कि 369 करोड़ का सेल्स अभी लास्ट दिसंबर का क्वार्टर में देखने को मिला है। उसी के साथ में अगर हम बात करेंगे नेट प्रॉफिट के बारे में, 83 करोड़ का नेट प्रॉफिट देखने को मिला है। अगर हम ईयर ऑन ईयर के बारे में बात करेंगे तो भी पॉजिटिव रिटर्न है। उसी के साथ में अगर हम यहाँ पे देखेंगे क्वार्टर ऑन क्वार्टर में थोड़ा सा फ्लैट रहा है, थोड़ा सा पॉजिटिव रिटर्न दिया है, सॉरी पॉजिटिव ग्रोथ दिखा है। उसी के साथ में अगर हम बात करेंगे लास्ट चार क्वार्टर में, लास्ट चार क्वार्टर में 316 करोड़ का नेट प्रॉफिट देखने को मिला है, जो कि बहुत बढ़िया है। उसी के साथ में कंपनी का अगर हम सेल्स के बारे में बात करेंगे, 1409 करोड़ का सेल्स भी देखने को मिला है, जो कि अब तक का सबसे हाईएस्ट सेल्स है। और अगर हम कंपनी का बैलेंस शीट जाके देखते हैं, बैलेंस शीट बहुत स्ट्रांग है फ्रेंड्स। देखिए रिजर्व कंपनी के पास में लगातार बढ़िया से रिजर्व ग्रो होते जा रहे हैं। अभी कंपनी के पास में यहाँ पे 89 करोड़ का रिजर्व से धीरे धीरे ग्रो होते हैं, तो अभी 1634 करोड़ का कंपनी के ऊपर रिजर्व है। अभी अगर बोरोइंग के बारे में बात करेंगे, बिल्कुल बोरोइंग नहीं ले तो यहाँ पे जीरो, मतलब बिल्कुल लोन ले रहे हैं कंपनी के ऊपर। उसी के साथ में अगर सी डब्ल्यू I P के बारे में बात करेंगे, कंपनी के पास में सी डब्ल्यू I P यहाँ पे 83 करोड़ का है। यहाँ पे अगर हम आके प्रमोटर होल्डिंग के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे 74 परसेंटेज का प्रमोटर के पास में होल्डिंग है। उसी के साथ में एफ I के पास में 4.5 परसेंटेज का हिस्सेदारी है। उसी के साथ में अगर हम बात करेंगे डी I के पास में, यहाँ पे 7.85 परसेंटेज का यहाँ पे डी I के पास में होल्डिंग है, जो कि डी I यहाँ पे थोड़ा सा स्टेक इंक्रीज कर रहा है, मतलब हमारा जो म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री, मतलब डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर है। तो यहाँ पे अगर हम बात करेंगे प्रमोटर के पास में, बाद में अगर देखते हैं तो यहाँ पे पब्लिक के पास में 13.5 परसेंटेज का पब्लिक के पास में हिस्सेदारी है। तो यहाँ पे 1.2 परसेंटेज तो यहाँ पे इन्वेस्टर यहाँ पे स्ट्रॉन्ग हैंड्स में होल्डिंग है, जो कि अराउंड 12 परसेंटेज पब्लिक के पास में, रिटेल पब्लिक के पास, पब्लिक के पास में हिस्सेदारी है। फ्रेंड्स अगर इसी के साथ में अगर हम चार्ट पैटर्न के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे चार्ट पैटर्न में फ्रेंड्स देखिए 200 डे मूविंग एवरेज को बहुत जबरदस्त तरीके से सपोर्ट कर रहा था, लेकिन 200 डे मूविंग एवरेज को अभी ब्रेक कर चुका है। ठीक है, 1 2 3 4 लगातार यहाँ पे कॉन्स्टेंटली रह रहा था, मतलब यहाँ पे लेकिन आज के दिन में यहाँ पे गैप डाउन ओपनिंग हुआ है, उसी के साथ में जब क्लोजिंग हुआ है एक अच्छा सा भारी गिरावट तक हुआ था, लेकिन अभी क्लोजिंग होते होते एक अच्छा सा संभल गया है। तो उसी के साथ में अगर हम बात करेंगे 200 डे मूविंग एवरेज के नीचे आ चुका है। अगर हम आरएसआई के बारे में बात करेंगे, ये स्टॉक में आरएसआई अभी 39 40 के पास में आ चुका है। तो यहाँ पे और थोड़ा सा भी गिरावट हो सकता है। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे जब लास्ट यहाँ पे फरवरी में, फरवरी मंथ में यहाँ पे 22 तक आरएसआई आ चुका था, ठीक है। अगर आप इसका पहला टाटा, पहला जब ट्रैक रिकॉर्ड देखेंगे, ये कंपनी ने यहाँ पे बहुत कम टाइम देखने को मिला है, जो कि 30 के आरएसआई के बिलो आपको देखने को मिला है। जो मतलब कंपनी एक जबरदस्त कंपनी है, उसी के साथ में Multibagger रिटर्न भी दिया है कंपनी ने। अगर रिटर्न के बारे में बात करेंगे, देखिए क्या जबरदस्त यहाँ पे चार्ट पैटर्न बनाया है, क्या जबरदस्त रिटर्न दिया है। स्टॉक का प्राइस यहाँ पे 2006 में टू रुपीज के पास में ट्रेडिंग हो रहा था, 2.5 के पास में ट्रेडिंग हो रहा था, अभी देखिए 2000 के पास में आ चुका है। तो उसी के साथ में देखिए अगर आप देखेंगे यहाँ पे 2015 के डाटा, तो यहाँ पे देखिए 2015 में ये एक सौ बयानवे रुपये के पास में ट्रेडिंग हो रहा था, मतलब वहां से एक सात साल में यहाँ पे टेन टाइम से अपना कैपिटल को टेन एक्स रिटर्न दे चुका है। तो एक बहुत बढ़िया सा Multibagger रिटर्न रहा है। अगर 10 साल का भी आप ट्रैक रिकॉर्ड चेक करेंगे, यहाँ पे 44 परसेंटेज का रिटर्न दिया है और पाँच साल में भी 35 परसेंटेज सी का रिटर्न दिया है। उसी के साथ में तीन साल में भी 29 परसेंटेज का रिटर्न दिया है, 29 सी का रिटर्न दिया है। कंपनी ने हर एक साल में किसी को भी मतलब किसी के पोर्टफोलियो में नेगेटिव रिटर्न है ही नहीं, जिन्होंने एक साल से ऊपर के टाइम पे इन्वेस्टमेंट किया है। तो यहाँ पे अगर आपको इसमें पोजीशन बनाना है फ्रेंड्स, तो मैं आपको एक लेवल सजेस्ट करूंगा, तो लेवल तक मुझे लगता है आपको जरूर इंतजार करना चाहिए, क्योंकि कंपनी में ऑलरेडी यहाँ पे जो सपोर्ट था सपोर्ट को ब्रेक कर चुका है, जो कि 200 डे मूविंग एवरेज एक अच्छा सा सपोर्ट बन रहा था। उसी के साथ में आप अगर एक चीज नोटिस करेंगे तो ये एक सपोर्ट था, जो कि ये एक सपोर्ट जोन पे स्टॉक काफी दिन तक यहाँ पे एक सपोर्ट लिया था, लेकिन मुझे लगता है ये सपोर्ट जोन को तो जरूर ब्रेक कर लेगा, क्योंकि देखिए यहाँ पे ऑलरेडी ब्रेक कर चुका है। तो यहाँ पे नेक्स्ट जो यहाँ पे अगर बाइंग करना है आपको, तो इस लेवल का जरूर इंतजार करना चाहिए, जो कि ये लेवल यहाँ पे आने वाले कुछ दिनों में ये लेवल आपको जरूर देखने को मिल सकता है। फ्रेंड्स देखिए जो ये लेवल है यहाँ पे ये लेवल तक आपको ये स्टॉक देखने को मिल सकता है। देखिए यहाँ पे 1700 का जो लेवल है, 1771 का जो लेवल है, तो वहां तक ये स्टॉक आपको देखने को मिल सकता है। अगर अभी देखेंगे कितना परसेंटेज का गिरावट यहाँ पे हो सकता है, देखिए यहाँ से लेके यहाँ से फाइव सिक्स सेवन परसेंटेज का करेक्शन अभी बाकी है, अभी यहाँ पे सिक्स सेवन परसेंटेज का करेक्शन हो सकता है। तो यहाँ पे मेरे हिसाब से आपको पोजीशन बना लेना चाहिए, जो कि लॉन्ग टर्म के लिए भी ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसी के साथ में अगर आप swingtrade करना चाहते हैं तो भी swingtrade के लिए लेके चल सकते हैं। और swingtrade में कौन सा टारगेट रह सकता है फ्रेंड्स, उसके बारे में बात करेंगे। देखिए अगर आप swingtrade के लिए अभी लेना चाहते हैं तो बिल्कुल आप इसी लेवल पे हिसाब से ले सकते हैं, और आपको जो पहला टारगेट रहेगा तो आपको इसी टारगेट के हिसाब से चलना पड़ेगा, क्योंकि स्टॉक ने कई बार यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस किया है। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे भी रेजिस्टेंस फेस किया है, यहाँ पे भी कई बार रेजिस्टेंस फेस किया है। जो पहला टारगेट आपका ये रह सकता है 2141, तो वहां तक का अगर हम टारगेट देखेंगे कितना परसेंटेज का गेन मिलता है फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए, यहाँ से आपने पोजीशन बनाया, ये लेवल तक रुकेंगे तो आपको एक ट्वेंटी परसेंटेज का यहाँ पे गेन देखने को मिल सकता है, जो कि शॉर्ट टर्म में। अगर आप ये स्टॉक में कितना दिन तक हो सकता है, आपको टू मंथ्स लग सकता है, हो, हो सकता है थ्री मंथ्स भी लग सकता है, लेकिन ओवरऑल अगर सिक्स मंथ्स भी वेट करेंगे, अगर आपको ट्वेंटी परसेंटेज का गेन मिलता है तो बहुत बढ़िया गेन होता है। और दूसरा चीज़ है, स्टॉक जब तक मैं लेवल की बात किया हूँ तो आपको अगर शॉर्ट टर्म में swingtrade के लिए लेना है तो इस लेवल का जरूर आपको इंतजार करना चाहिए। अगर इंतजार नहीं करेंगे तो काफ़ी सारे स्टॉक है, अगर आप जाके देख सकते हैं काफ़ी सारे स्टॉक है, मैंने जो लेवल का डिस्कशन किया हूँ लेवल के नीचे चल रहा है, तो वो स्टॉक को लीजिए, ठीक है, बहुत सारा स्टॉक है। तो लेकिन अगर आप लेवल के इंतजार नहीं करेंगे तो इमीडिएटली बाई कर लेंगे तो फिर वहाँ पे फिर से अगर स्टॉक करेक्शन होगा आपको नेगेटिव दिखेगा। तो लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए लेना चाहते हैं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, यहाँ पे थोड़ा सा क्वांटिटी आप बाय करके चल सकते हैं और दस परसेंट का जब फॉल आएगा तो वहाँ पे और थोड़ा सा एवरेज कर लेंगे। लेकिन एक चीज़ आपको हमेशा याद रखना चाहिए, किसी भी स्टॉक में कितना अच्छा स्टॉक क्यों ना हो जाए, लेकिन ओवर एक्सपोजर कभी भी नहीं देना है। अगर आप ओवर एक्सपोजर देंगे तो फिर आप बहुत बड़ा मुश्किल में फंस सकते हैं, क्योंकि मुझे बार बार ये चीज़ का मैसेज आता है, बहुत सारे फ्रेंड्स का मैसेज आता है कि भैया इसमें क्या करना है, ठीक है। एक भैया तो डेली मुझे पूछते रहते हैं, मैं उनका नाम भी नहीं बताऊंगा, वो तो डेली पूछते रहते हैं कि उन्होंने एक स्टॉक लिया हुआ था, ठीक है, उन्होंने एक स्टॉक लिया हुआ था, उस स्टॉक का नाम क्या है, वेंकीज। तो उन, उनका वो स्टॉक में ज़्यादा ओवर एक्सपोजर है। तो अगर आपका पोर्टफोलियो अगर वन सी आर का है तो उसमें अगर आपने फिफ्टी लाख इन्वेस्टमेंट किया हुआ है तो वो बहुत ज़्यादा है ना। तो आपने फिफ्टी परसेंट एक ही स्टॉक के ऊपर आपने इन्वेस्टमेंट कर लिया, वो भी फिर ब्लू चिप स्टॉक नहीं है। मैंने हमेशा आपको बताया हूँ स्मॉल कैप स्टॉक में आपका एक्सपोजर कम रहना चाहिए, उसी के साथ में पोर्टफोलियो डाइवर्सिफिकेशन रखना है। अगर आपके पास में वन सी आर का आपका अगर पोर्टफोलियो है तो एक ही स्टॉक में आपको ज़्यादा से ज़्यादा फाइव लाख इन्वेस्टमेंट करना है। तो आप अगर फिफ्टी लाख एक स्टॉक में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो फिर प्रॉब्लम है ना। जब इतना बड़ा बड़ा इन्वेस्टमेंट आप करते हैं फ्रेंड्स, तो आपको मेरे हिसाब से आपका फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर सलाह लेना चाहिए, ठीक है, क्योंकि उसमें इतना बड़ा नुकसान नहीं है। देखिए फाइनेंशियल एडवाइजर से अगर सलाह लेके लेंगे ना तो थोड़ा बहुत आपको काफ़ी सारी चीज़ आपको सीखने को मिलेगा और मार्केट से लॉस से आप बच सकते हैं। देखिए मार्केट में जो लॉस होता है ना, बहुत बड़ा लॉस आप कर लेते हैं, ठीक है। फाइनेंशियल एडवाइजर कितना कितना उनका ये होता है। तो मेरे हिसाब से आपको कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना है, अपना फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह ले लीजिए, क्योंकि नहीं तो बड़ा लॉस हो सकता है। बड़ा लॉस से आप बिल्कुल बच सकते हैं। दूसरा चीज़ है, नहीं तो अगर और एक चीज़ बताऊं, अगर आप कुछ भी फाइनेंशियल एडवाइजर से अगर बात भी नहीं करना चाहते हैं, अगर आप खुद को इन्वेस्टमेंट स्टाइल अगर डेवलप करके अगर करना चाहते हैं, तो यहाँ पे देखिए ना, यहाँ पे आपके लिए बहुत सारा प्लेलिस्ट बनाया हुआ है, यहाँ पे बहुत सारा प्लेलिस्ट बनाया हुआ है। तो यहाँ पे प्लेलिस्ट को पूरा विजिट कीजिए और हर एक वीडियो को बारीकी से देखिए। आपको काफ़ी सारे वीडियो यहाँ पे जो कि आपको काफ़ी सारा चीज़ सीखने को मिल सकता है। देखिए कैसे स्टॉक को सिलेक्शन करते हैं, कैसे हज़ार हज़ार रुपये का एसआईपी कर सकते हैं, स्क्रीनर में कैसे स्टॉक को सिलेक्शन करते हैं, मनी कंट्रोल में कैसे रीड करते हैं डाटा, ये सारे चीज़, टिकर टिप में कैसे डाटा रीड करते हैं, म्यूचुअल फंड क्या है और कैसे हम एक्सेल सीट मेंटेन करते हैं, मैं कैसे मेंटेन करता हूँ ट्रेडिंग जर्नल, ये सारी चीज़ें आप सीखिए यहाँ से। उसके बाद में यहाँ पे और अलग भी यहाँ पे प्लेलिस्ट बनाया हुआ है, यहाँ पे Multibagger स्टॉक का प्लेलिस्ट बनाया हुआ है, कौन सा कौन सा स्टॉक Multibagger रिटर्न दे सकता है और कौन सा स्टॉक अभी बढ़िया करेक्शन में चल रहा है। हर एक वीडियो को देखिए, समझिए, ठीक है, उसी हिसाब से आपको स्टॉक को लेना है। और, और एक चीज़ फिर से मैं बता रहा हूँ, आपको किसी भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना है फ्रेंड्स, कृपया एक बार किसी भी स्टॉक में ओवर एक्सपोजर मत दीजिए, ठीक है। कितना अच्छा सा स्टॉक क्यों ना हो जाए, पाँच परसेंट से ज़्यादा एक स्टॉक में कभी भी मत लगाइए। लेकिन फिर भी अगर आपको अच्छा लगता है, चलिए अगर आप बोलेंगे हिंदुस्तान यूनिलीवर मेरे फेवरेट है, मैं बहुत बढ़िया से वो कंपनी को जानता हूँ, मुझे पता है कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा रिटर्न दे सकता है, तो ठीक है, अगर ऐसा आपको पता है, अगर आपने बढ़िया से कंपनी का एनालिसिस किया है तो उसमें ज़्यादा से ज़्यादा टेन परसेंट दे दीजिए, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा अगर आपको अच्छा लगता है तो वो स्टॉक में टेन परसेंट एक्सपोजर दीजिए, ठीक है। तो उससे ज़्यादा आप किसी भी स्टॉक में ज़्यादा एक्सपोजर मत दीजिए, नहीं तो फिर आपको प्रॉब्लम कभी भी हो सकता है आगे चल के। अभी हो सकता है आपका छोटा पोर्टफोलियो साइज हो, हो सकता है कभी भी आपका वन शेयर का पोर्टफोलियो बन जाएगा, कभी टू शेयर का पोर्टफोलियो बन जाएगा, उस टाइम पे बड़ा लॉस देखने को मिल सकता है। एक छोटा छोटा मिस्टेक को आपको जरूर सुधारना चाहिए, ठीक है फ्रेंड्स। मेरे हिसाब से ये स्टॉक को आप लॉन्ग टर्म के लिए लेके चल सकते हैं। लॉन्ग टर्म के लिए अभी भी अगर बाय करना चाहते हैं तो बाय कर सकते हैं, नहीं तो कंजर्वेटिव मोड में अगर बाय करना चाहते हैं तो ये लेवल का जरूर इंतजार कीजिए, जो कि वन डबल सेवन थ्री। और जो swingtrade के लिए आपका टारगेट रहेगा यहाँ पे टू वन फोर जीरो टारगेट के लिए आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। कंपनी बहुत बढ़िया है, Multibagger रिटर्न आपको आगे, आगे आने वाले दिनों में दे सकता है फ्रेंड्स, ठीक है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया, वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए, फ्रेंड्स के साथ में भी शेयर कर लीजिए। अगर चैनल पे नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके साथ में अगर आप मेरे साथ में जुड़ना चाहते हैं यहाँ पे व्हाट्सअप में मेरे साथ में जरूर जुड़ सकते हैं। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नया एक वीडियो के साथ में।